ममता के किले को ध्वस्त करने के लिए भाजपा कर रही है रथ यात्रा निकालने की तैयारी। जी हां, पश्चिम बंगाल में अपनी ताकत को और मजबूत करने के लिए बीजेपी करेगी आस्था की सवारी। पार्टी दुर्गा पूजा के बाद राज्य में रथ यात्रा निकालने की योजना बना रही है। आज की चर्चा रथ यात्रा के बारे में है। बीजेपी ने लोकसभा चुनाव 2019 को लेकर कई मोर्चों पर अपनी तैयारी शुरू कर दी है। बीजेपी जहां यूपी में अपने 2014 के प्रदर्शन को दोहराने के लिए काम कर रही है, वहीं पार्टी उन राज्यों को भी टारगेट करने की कोशिश में है जहां अब तक उसका कोई भी प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा है। ऐसा ही एक राज्य है पश्चिम बंगाल, जहां बीजेपी अपनी जमीन तलाश रही है। बीजेपी के लिए दशकों से बंजर रही इस जमीन पर पिछले लोकसभा चुनाव में उम्मीद जग गई थी। इस वक्त बीजेपी के पास लोकसभा में पश्चिम बंगाल से दो सांसद हैं। 2014 के बाद राज्य में बीजेपी को भले ही बहुत ही बड़ी सफलता ना मिली हो, लेकिन इन चुनावों में जिस तरह से भाजपा का वोट प्रतिशत बढ़ा है, उसने बीजेपी की उम्मीद जगा दी है। भाजपा ने ममता को सत्ता से बेदखल करने के लिए रथ यात्रा निकालने की योजना बनाई है। पार्टी सूत्रों का कहना है कि ये रथ यात्रा दुर्गा पूजा के बाद यानी कि 19 अक्टूबर के बाद निकाली जा सकती है। 2019 लोकसभा चुनाव से ठीक पहले इस रथ यात्रा का पार्टी के लिए बहुत ज्यादा महत्व है। इस यात्रा के जरिए पार्टी अपने संगठन के आधार और लोगों के बीच अपनी पहुंच को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल कर रही है। भाजपा रथ यात्रा का नाम परिवर्तन यात्रा यानी कि परिवर्तन यात्रा रखने पर विचार भी कर रही है। दरअसल पश्चिम बंगाल उन महत्वपूर्ण राज्यों में से एक है जहां न केवल बीजेपी को अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद है, बल्कि उसके लिए वो बहुत ज्यादा कड़ी मेहनत भी कर रही है और इस यात्रा को लेकर इस तरह से प्लान कर रही है कि ये लोकसभा चुनाव उनके लिए अच्छा साबित हो और लोकसभा चुनाव के नजदीक आने तक ये रथ यात्रा चलती रहे। भाजपा का प्लान राज्य के हर मतदाता से संपर्क करने का है। पार्टी के लोगों का दावा है कि उन्हें राज्य के लोगों का समर्थन मिल रहा है।
बीजेपी के सूत्रों के अनुसार जिस तरह से पिछले दिनों राज्यों में बीजेपी कार्यकर्ताओं की हत्या हुई, उसके बारे में लोगों को बताना बहुत ज्यादा जरूरी है। पार्टी पश्चिम बंगाल के लोगों के बीच बांग्लादेशी घुसपैठियों का मुद्दा भी उठाना चाहती है। इसके अलावा पार्टी के लिए नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन का भी एक बहुत ज्यादा बड़ा मुद्दा है जो उभर कर आया है। एनआरसी पर ममता के कड़े रुख को बीजेपी अपने पक्ष में करने की कोशिश भी कर रही है। तो वो तमाम कोशिशें भाजपा कर रही है जिससे वो ममता को अच्छी टक्कर दे सके। 2019 में भाजपा ने पश्चिम बंगाल की 42 लोकसभा सीटों में से 22 सीटें जीतने का एक लक्ष्य बनाया है। अमित शाह पहले ही ऐलान कर चुके हैं कि वो हर महीने बंगाल आएंगे। इससे इतना तो तय, तय हो गया है कि लोकसभा चुनाव में बंगाल ममता के लिए एक सॉफ्ट केक नहीं होने जा रहा है। भाजपा पूरी तरह से ममता के किले पर हमला बोलने के लिए तैयार है। बीजेपी की ये रथ यात्रा ममता के सपनों को चकनाचूर कर देगी। Thank you so much. Keep watching Todez for more videos.